कोरोना काल में तकनीक का महत्व भी बढ़ा है और टेक्नोलॉजी हर किसी की रोजमर्रा की जरूरत भी बन गई है। इस बढ़ती जरूरत का फायदा मिला है I T कंपनियों को और इस सेक्टर में नौकरी तलाशने वाले लोगों को। इसके असर से भारत की टॉप चार I T कंपनियों ने दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए अपने हायरिंग टारगेट को दोगुना करके एक लाख छह हज़ार फ्रेशर्स कर दिया है। इन चार कंपनियों ने दो हज़ार बीस इक्कीस में बयासी हज़ार फ्रेशर्स को नौकरी दी थी। इस बढ़ोतरी की एक और वजह है कि दो हज़ार बारह से दो हज़ार बीस के बीच I T पर ग्लोबल स्पेंडिंग हर साल ढाई फीसदी बढ़ी थी, लेकिन अब अगले तीन साल में इसके नौ परसेंट से ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है। हालांकि इन नौकरियों को हासिल करने के लिए ज़रूरी स्किल का होना अनिवार्य है। नई नौकरियों में cloud architecture, cyber security, full stack development और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी स्किल्स की डिमांड है। अगर बात करें अलग अलग I T कंपनियों के हायरिंग टारगेट की, तो T C S ने हायरिंग का टारगेट चालीस हज़ार फ्रेशर्स से बढ़ाकर अठहत्तर हज़ार कर दिया है। T C S अब तक तैंतालीस हज़ार फ्रेशर्स को नौकरी दे भी चुकी है। wipro ने दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए अपने हायरिंग टारगेट को सत्रह हज़ार और Infosys ने पैंतालीस हज़ार कर दिया है। H C L take ने बाईस हज़ार फ्रेशर्स को रखने की योजना बनाई है और दूसरी तिमाही में रिकॉर्ड ग्यारह हज़ार एक सौ पैंतीस कर्मचारियों को नौकरी दी है। लेकिन फ्रेशर्स को नौकरियां बांटने के साथ ही I T कंपनियां अपने मौजूदा टैलेंट का भी भरपूर ख्याल रख रही हैं। बढ़ते रेवेन्यू के बीच मौजूदा कर्मचारियों को साथ जोड़े रखने के लिए इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं। नई प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए भी लुभावने ऑफर्स दिए जा रहे हैं।